सभी किसान भाइयों को राम राम। आज हम आपको दिखाएँगे सोनाली की सच्चाई क्या होती है। कुछ नए नए फार्मर होते हैं जो बोलते हैं कि जब जाते हैं चिक्स लेने या चिक्स हैचरी से लेते हैं तो वो बोलते हैं कि आ, मेरे हमको ये तीन महीने में बताते हैं कि आपका तीन किलो फ़ीड खा के ये 1200 ग्राम का हो जाएगा। बट मेरे हिसाब से ऐसा पॉसिबल नहीं है। मेरे हिसाब से ऐसा इसलिए पॉसिबल नहीं है कि हमने इसको स्टार्टिंग से कर रखा है। और ये कभी भी तीन महीने में पहला नंबर एक के जी नहीं होंगे। मेल का हो जाएँगे दस से पंद्रह परसेंट आपका हो जाएगा, बट फीमेल कभी भी नहीं होगा। और उसके साथ साथ आपका फ़ीड के ऊपर भी डिपेंड रखता है, उसके साथ साथ आप रख रखाव क्या कर रहे हैं और आपकी रखने का तरीका और आपका फ़ीड मेंटेनेंस क्या है। और फार्मर इतने परेशान हो जाते हैं, इनको ले लेते हैं, बोलते हैं कि तीन महीना में ये अंडे पे आ जाएगी, कभी बोलते तीन महीना में एक किलो का बॉडी वेट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एक किलो का नहीं होगा आपका तीन महीना में, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। मेरे पास क्या मैं फ्री रेंज में भी रखता हूँ और फीडर में दाने भी भरे रहते हैं, वो भी मार्केट का, होम फ़ीड नहीं कि गेहूँ, चावल, ज्वार, बाजरा जो भी है वो सब दे दिया, ऐसा कुछ नहीं है। मैं फ्री रेंज में भी छोड़ता हूँ इनको और साथ साथ इनको फ़ीड भी देता हूँ। बट मुर्गी मेरा आज लगभग पाँच महीने बीस दिन के आई थिंक हो चुके हैं, बट अभी अंडे नहीं देना स्टार्ट किए हैं। लोग बोलते हैं कि पाँच महीने में अंडे भी आ जाते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है, मेरे हिसाब से तो नहीं आते हैं भाई। अब अलग फार्मर का हो, आप मेरी मुर्गी को देख भी सकते हैं, मुर्गी का बॉडी वेट और इनकी जो बॉडी का कसाव है वो भी अच्छा है। अंडे पे आ चुकी है मुर्गी, ये मानते हैं कि अंडे पे आ चुकी है, बट अभी कोई मुर्गी अंडा देना स्टार्ट नहीं की। मेरे पास लगभग साढ़े तीन सौ के प्लस ही मुर्गियाँ हैं और सब मुर्गी का बॉडी वेट अच्छा खासा है, ऐसा नहीं है स्वस्थ मुर्गियाँ हैं सब, वो मतलब खा पी के अच्छे से सब फ्री रेंज में घास भी खा रही हैं और फिर भी इनको मतलब दोनों टाइम देता हूँ, सुबह शाम, ऐसा नहीं कि एक टाइम इनको फ्री छोड़ के एक टाइम बस ले रहा हूँ। फीड एकदम प्रॉपर मिलता है और फिर भी ये अंडे पर अभी तक नहीं आई, पाँच महीने बीस दिन प्लस के हो चुकी हैं। अब ये जो भी इनका दस दिन चल रहा है, आई थिंक इसी के बीच में ये अंडे पे आ जाएँगे। और जैसे ही अंडे पाते हैं हम आपको बताते हैं। फार्मर बहुत परेशान होते हैं, मेरे पास बहुत से कॉल करते हैं, बोलते हैं कि ये मुर्गी अंडा नहीं दे रही है और मेरा तीन महीने का हो गया, मेरा वज़न नहीं ले रहा है मुर्गी, दाना भी हम उनको मार्केट का खिला रहे हैं। देखिए सबका अपना अपना रख रखाव होता है, उसके साथ साथ आप हैचरी वाले आपको चिक्स तो बेच देते हैं, बट उस हिसाब से ग्रोथ नहीं लेते हैं, उसके साथ साथ पैसे भी आपको बहुत जाते हैं फीडिंग में। तो परेशान फिर क्या फार्मर क्या होता है, परेशान होकर फिर उनको सेल करने की स्टार्ट आ जाता है, मोर्टेलिटी हो जाती है उसमें, बच्चे वीक हो जाते हैं। मैं नए नए फार्मर भाइयों को देखा भी है कि वो अभी आ, अपना जैसे ही स्टार्ट करते हैं उनको कुछ आइडिया नहीं रहता है, तो उस हिसाब से कर देते हैं, बच्चे वीक हो जाते हैं कि दाना ज़्यादा खिला देते हैं स्टार्टिंग में, कौन सा कब दाना खिलाना है, किस हिसाब से खिलाना है, वो भी उनको नहीं एग्जैक्ट पता होता है। और अगर आप अच्छे से जानकारी लेना चाहते हैं तो फिर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और नेक्स्ट वीडियो में हम ये बताएँगे आपका ओरिजिनलिटी कि क्या कितना फ़ीड खा के कितना बॉडी वेट गेन करेगा, किस हिसाब से करेगा। अगर कुछ वीडियो बनाने में कमी होती है तो वो हमको हेल्प करें। Thank you, Ram Ram, जय हिंद।